नमस्कार। चीन और भारत लगातार एक दूसरे को पटखनी देने के लिए अपनी रणनीति को धार देते रहते हैं और नए नए सैन्य ठिकानों का निर्माण करने में जुटे रहते हैं। चीन जहां भारत के कुछ पड़ोसी देशों को अपने इशारे पर नचाकर सैन्य बंदरगाह बनाने की कोशिश कर रहा है, वहीं भारत ने अपने उन द्वीपों का विकास शुरू कर दिया है जहां से चीन को किसी भी वक्त मुंहतोड़ जवाब दिया जा सकता है। ऐसा ही द्वीप क्षेत्र है Andaman और निकोबार द्वीप समूह। घमंड में चूर चीन अकड़बाजी दिखाने की कोशिश करता है तो पछताना ही पड़ेगा। चीन की अक्ल ठिकाने लगाने के लिए अंडमान में military infrastructure खड़ा करने में भारत लगा हुआ है। सामरिक सुविधाओं को अगले स्तर तक पहुंचाने का काम यहाँ तेज़ी से निपटाया जा रहा है, जिसको लेकर मीडिया में अधिकारियों के हवाले से कहा गया है कि भारत यहाँ पर विशालकाय आधारभूत सैनिक ढांचे का निर्माण कर रहा है। Andaman Nicobar द्वीप समूह में आधुनिकतम हवाई क्षेत्रों के निर्माण के साथ साथ खाने पीने की सामानों के भंडारण के लिए infrastructure निर्माणाधीन है। इसके अलावा सैनिकों के रहने के लिए आवास और मजबूत surveillance infrastructure भी तैयार हो रहा है। Andaman और Nicobar द्वीप समूह रणनीतिक तौर पर भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण माने जाते हैं और शीर्ष सैन्य अधिकारियों का कहना है कि इसीलिए यहाँ पर military infrastructure को अपग्रेड किया जा रहा है, जिसका मकसद इन द्वीप समूहों पर अतिरिक्त सैनिकों की तैनाती करने के साथ साथ बड़े और ज़्यादा संख्या में युद्धपोतों की तैनाती करना, फाइटर जेट्स की तैनाती करना और सैनिकों के लिए बाकी सुविधाएं प्रदान करना है। दरअसल हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी में चीन की मौजूदगी लगातार बढ़ती जा रही है और बड़े पैमाने पर चीनी गतिविधियां चल रही हैं। कई जगहों पर गुप्त सैन्य बंदरगाह बनाने की कोशिश भी चीन कर रहा है। Andaman और Nicobar द्वीप समूह से सिर्फ 55 किलोमीटर उत्तर में स्थित Myanmar के कोको द्वीप समूह में एक सैन्य अड्डा चीन बना चुका है। Andaman और Nicobar Command द्वीपों में पहली और एकमात्र tri-services command है जो साल 2001 में स्थापित की गई थी। सूत्रों ने कहा है कि Andaman Nicobar के उत्तरी द्वीपों में से एक पर निगरानी बुनियादी ढांचे को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ाने और वहां सैनिकों के लिए एक स्थायी आवास का निर्माण करने की योजना है। सूत्रों ने कहा कि पी एट आई और लड़ाकू जेट जैसे बड़े विमानों की लैंडिंग को सक्षम करने के लिए एक महत्वपूर्ण नौसैनिक हवाई स्टेशन पर हवाई पट्टी की लंबाई बढ़ाने का काम चरणों में किया जा रहा है। बड़े जहाज़ों के उपयोग के लिए इसके घाट का भी विस्तार किया जा रहा है। इसके अलावा बाकी infrastructure को भी अपग्रेड किया जा रहा है और ज़्यादा यातायात के लिए द्वीपों के उत्तर से दक्षिण में पोर्ट ब्लेयर तक की सड़क में सुधार किया जा रहा है। इसके अलावा भारत के एडवांस फाइटर जेट्स स्क्वाड्रनों को लंबे समय तक रखने के लिए भी भारतीय वायुसेना के स्टेशन को अपग्रेड किया जा रहा है। इसके तहत रनवे को करीब 3000 मीटर तक विस्तारित करने और संपत्तियों के रखरखाव के लिए बुनियादी ढांचे का निर्माण करने की योजना शामिल है। इसके अलावा कंटेनर ट्रांसशिपमेंट टर्मिनल के निर्माण पर भी काम चल रहा है। पिछले साल chief of defence staff CDS general Anil Chauhan ने पोर्ट ब्लेयर में आईएनएस उत्क्रोश में एक आधुनिक हैंगर और डिस्पर्सल सिस्टम का उद्घाटन किया था। इस साल फरवरी में नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरिकुमार ने लो विजिबिलिटी की स्थिति में विमान को सुरक्षित रूप से उतारने के लिए सटीक क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर मार्गदर्शन के साथ साथ एकीकृत अंडर वाटर हार्बर रक्षा और निगरानी प्रणाली को सक्षम करने के लिए आईएनएस उत्क्रोश में एक प्रिसीजन अप्रोच रडार पीएआर का उद्घाटन किया है। एडमिरल हरि कुमार ने आईएनएस कोहासा, आईएनएस बाज और आईएनएस कार्डी में नौसेना संचार नेटवर्क एनसीएन केंद्रों का भी उद्घाटन किया है, जो Andaman And Nicobar की संचार और परिचालन क्षमता को और बढ़ाने के लिए डिज़ाइन किया गया है। कुल मिलाकर देखा जाए तो भारत ने अंडमान को एक युद्ध सेंटर के तौर पर विकसित करना शुरू कर दिया है, ताकि भारत के समुद्री इलाकों की रक्षा के साथ साथ इन जगहों से भारत के दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब दिया जा सके। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।